सुप्रभात बच्चों, यह कार्य कक्षा दूसरी विषय Hindi उप विषय री की मात्रा से लिया गया है। इस कार्य का लिखित सार आपको सतारह मई 2021 को भेज दिया जाएगा। यह आवाज़ सुमन शर्मा की है। बच्चों, आज मैं आपको री की मात्रा के विषय में जानकारी दूंगी। पिछले सप्ताह भी हमने मात्राओं की दोहराई की थी। आज हम री की मात्रा के विषय में पढ़ेंगे। आइए सबसे पहले इसकी ध्वनि सीखते हैं। आप सब मेरे पीछे पीछे बोलेंगे। तो एक है री से ऋषि, तो इसकी ध्वनि कैसी है? री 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 री। आइए अब इसके चिन्ह के बारे में पढ़ते हैं। यह वर्ण या अक्षर के नीचे अर्धवृत्त यानी कि सेमी सर्कल या उल्टा सी इंग्लिश वाला उसके रूप में लगी होती है। ये देखिए, जैसा कि आपको यहाँ पे दिखाया गया है, ये है री की मात्रा का निशान। अब आइए इसे व्यंजनों के साथ जोड़कर पढ़ने का अभ्यास करते हैं। जैसे क, क में री की मात्रा क्री, व, व में री की मात्रा व्री, ग, ग में री की मात्रा ग्री, घ, घ में री की मात्रा घ्री। आइए अब कुछ शब्द पढ़कर इसका अभ्यास करते हैं। यह मात्रा अक्षर के साथ ही जोड़कर पढ़ी जाती है। देखिए, पहला चित्र है वृक्ष, व रि क्ष, वृक्ष, वृक्ष यानी कि पेड़। फिर है अगला चित्र है हम घर, तो घर को कैसे पढ़ेंगे री की मात्रा लगाकर? गृह, ग रि ह, गृह। क्या पढ़ेंगे? गृह। जैसे आप लिखते हो ना गृह कार्य, तो उसको क्या पढ़ेंगे? गृह। अगला शब्द है नृप, नृप यानी कि राजा। फिर है मृग, मृग यानी कि हिरण, हिरण को भी अ, मृग भी बोलते हैं। फिर है अगला शब्द है हमारा कृषक। तो कृषक क्या हो गया? किसान, यानी कि फार्मर। फिर है कृपाण। कृपाण यानी कि तलवार। ठीक है बच्चों, अब हम पाँच मिनट की ब्रेक लेते हैं। ब्रेक में आप नीचे लिखे कार्य को पढ़ने का अभ्यास करेंगे। यहाँ पर मैंने व्यंजनों के साथ री की मात्रा लगाई है। आप इन व्यंजनों को री की मात्रा के साथ जोड़कर पढ़ने का अभ्यास कर सकते हैं। इसमें आप अपनी मम्मी की हेल्प भी ले सकते हैं। तो बच्चों, अब आप ऑडियो वीडियो को पाँच मिनट के लिए रोक सकते हैं। आइए आगे बढ़ने से पहले मैं आपको इन व्यंजनों के साथ री की मात्रा कैसे पढ़ी जाती है उसका अभ्यास करवा देती हूँ। क क में री की मात्रा क्री, ख ख में री की मात्रा ख्री, ग ग में री की मात्रा ग्री, फिर है घ घ में री की मात्रा घ्री, उसके बाद है प प में री की मात्रा प्री, फिर है व व में री की मात्रा व्री, फिर है ज ज में री की मात्रा ज्री। चलिए अब कुछ अन्य शब्द पढ़कर री की मात्रा का अभ्यास करते हैं। री की मात्रा के शब्द। पहला है अमृत, फिर कृष्ण कृष्ण भगवान जिनको बोलते हैं, फिर है कृष्क, फिर तृण तृण यानी कि घास, गृह, उसके बाद कृपा, फिर है कृषि कृषि मतलब खेती करना, वृक्ष, नृप नृप यानी कि राजा, पहले भी बताया था, फिर है कृपाल, फिर वृषभ, फिर कृति। बच्चों, आशा है कि आपको री की मात्रा अच्छी तरह से समझ आ गई होगी। अब आप इस री की मात्रा का बार बार अभ्यास करेंगे तथा री की मात्रा के शब्दों को बार बार पढ़ेंगे तथा अपनी नोटबुक में लिखेंगे। धन्यवाद।